प्यारे बच्चों, ऑल इज़ वेल हिंदी कक्षा में मैं सुनीता कपूर आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम सुगम हिंदी व्याकरण कक्षा छः का क्रिया यानी वर्ब को पढ़ेंगे। यानी क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया किससे कहते हैं। बच्चों, क्रिया की परिभाषा यानी डेफिनेशन, जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है उन्हें क्रिया कहते हैं। बच्चों, आपके सामने एक चित्र दिया हुआ है। ये एक पार्क का चित्र है जिसमें लड़के दौड़ रहे हैं, दादाजी बच्चों को खिला रहे हैं, औरतें बातें कर रही है, लड़की झूला झूल रही है। इन वाक्यों में कुछ ना कुछ काम करने या होने का हमें पता चल रहा है। ऐसे शब्दों को ही हम क्रिया कहते हैं, जैसे अभी आप पढ़ रहे हो। बच्चों, क्रिया के दो भेद होते हैं, पहला सकर्मक क्रिया और दूसरा अकर्मक क्रिया। बच्चों, क्रिया की बात करने से पहले क्रिया संबंधी महत्वपूर्ण बातों में धातु का नाम सर्वप्रथम आता है। हिंदी का विकास संस्कृत से हुआ है, यानी हिंदी भाषा का विकास संस्कृत भाषा से हुआ है और संस्कृत में क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। इनके साथ ना जोड़कर क्रिया के सामान्य रूप में बनते हैं, यानी इसके साथ हम ना लगा करके क्रिया के समान रूप बनते हैं। कुछ एग्जाम्पल बच्चों मैंने आपके सामने दिए हैं। जैसे क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है? धातु कहलाता है। खेल, खा, पक आदि मूल धातु है। खेलना, खाना, पकाना, ये सब क्या है बच्चों? क्रियाएं हैं। लिख प्लस ना लिखना, जा प्लस ना जाना, आ प्लस ना आना, खा प्लस ना खाना। इसमें ना प्रत्यय। बच्चों, व्याकरण के चैप्टर में प्रत्यय उपसर्ग जो कि अपन पढ़ेंगे कि प्रत्यय शब्द के बाद लगता है, उपसर्ग शब्द के पहले लगता है। तो यहाँ पे प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। और कौन से प्रत्यय का प्रयोग हुआ है बच्चों? ना। जो मूल धातु लिख, जा, आ और खा में जुड़कर लिखना, जाना, आना, खाना क्रिया का सामान्य रूप बना देता है। इसलिए क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। बच्चों, सकर्मक क्रिया अर्थात कर्म सहित क्रिया, जिन क्रियाओं का फल कर्म पर पड़ता है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे राहुल खाना खा रहा है। ये आपके चित्र में दिख रहा है ना कि राहुल क्या कर रहा है बच्चों? खाना खा रहा है। टोकरी में सेब रखे हैं। यानी इन वाक्यों में खा रहा है क्रिया का सीधा फल खाना और रखे हैं क्रिया का सीधा फल फल। सेब कर्म पर पड़ रहा है, अर्थात ये कौन सी क्रिया है? सकर्मक क्रिया। यानी जिन क्रियाओं का फल कर्म पर पड़ता है वह कौन सी क्रिया कहलाती है? सकर्मक क्रिया कहलाती है। बच्चों, सकर्मक क्रिया के भी दो भेद होते हैं। पहला एकर्मक क्रिया, वर्ब विथ वन ऑब्जेक्ट। जिन क्रियाओं में एक ही कर्म होता है उन्हें एकर्मक क्रिया कहते हैं। बालक गेंद खेलता है। यहाँ पे चित्र में दिख रहा है ना कि बच्चा गेंद खेल रहा है, है ना। चिड़िया दाना चुग रही है, गाय घास खाती है। यानी उपरोक्त वाक्यों में क्रमशः गेंद, दाना, घास केवल एक कर्म आए हैं, अतः ये एकर्मक क्रिया है। द्विकर्मक क्रिया यानी जिन क्रियाओं के दो कर्म होते हैं उन्हें द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे माँ बच्चे को भोजन खिला रही है, यहाँ पे बच्चे और भोजन। नर्स रोगियों को दवा दे रही है, रोगियों और दवा। माली पौधे को पानी दे रहा है, पौधों और पानी। यानी इन वाक्यों में बच्चे तथा भोजन, रोगी, दवा, पौधे तथा पानी दो दो कर्म आए हैं, अतः ये कौन सी क्रिया कहलाई बच्चों? द्विकर्मक क्रिया कहलाई। अब अकर्मक क्रिया अर्थात कर्म के बिना क्रिया। जिन क्रियाओं का फल कर्ता पर पड़ता है यानी उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। मोहन दौड़ रहा है, कौन दौड़ रहा है? मोहन दौड़ रहा है। बंदर नाच रहा है, कौन नाच रहा है? बंदर। बंदर पे फल पड़ रहा है ना, तो उपयुक्त वाक्यों में दौड़ रहा है, नाच रहा है, क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? दौड़ रहा है मोहन, नाच रहा है बंदर पर पड़ रहा है, तो अतः ये कौन सी क्रिया कहलाई बच्चों? अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया की पहचान हम किस प्रकार करेंगे कि सकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्या, किसे, किसको लगाकर हम प्रश्न करेंगे। अगर हमको अगर उत्तर मिल जाता है तो ये कौन सी क्रिया कहलाई बच्चों? सकर्मक क्रिया। राम पुस्तक पढ़ता है, राम क्या पढ़ता है? पुस्तक पढ़ता है। मोहन सेब खा रहा है, मोहन क्या खा रहा है? सेब खा रहा है।
मैं स्कूल जा रहा हूँ, आप कहाँ जा रहे हो? स्कूल जा रहे हो, है ना? तो यहाँ पे उत्तर मिले वो कौन सी क्रिया कहलाई बच्चों? सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्रिया के साथ क्या, किसे, किसको लगाकर हम प्रश्न करेंगे और अगर हमें उत्तर नहीं मिलता है तो वह कौन सी क्रिया कहलाती है बच्चों? अकर्मक क्रिया कहलाती है। बच्चा खेल रहा है, बच्चा क्या खेल रहा है? आंसर मिला नहीं। मोहन पढ़ रहा है, मोहन क्या पढ़ रहा है? आंसर मिला नहीं। राहुल भाग रहा है, राहुल कहाँ भाग रहा है? आंसर मिला नहीं। यानी यहाँ पे हमको आंसर ना मिले यानी उत्तर ना मिले तो वह कौन सी क्रिया कहलाएगी बच्चों? अकर्मक क्रिया कहलाती है। थैंक यू बच्चों। Stay home, stay safe.